हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya। दोस्तों, आज मैं फिर से एक नए घर में आ गया हूं और नया नहीं कहेंगे बल्कि पहले भी इस घर में मैं आ चुका हूं। तो उस समय जो है दूसरे तरह का था और इस समय जो है कई सारे पिटूनिया यहाँ पर देख रहे हैं कि हो रहे हैं। और ऐसे तो पिटूनिया आप सबके घर में भी हो रहे होंगे, लेकिन ये जो पिटूनिया है ये पिटूनिया घर पर ही तैयार किया है और ये बिल्कुल हाइब्रिड पिटूनिया है जो कि आप खरीद करके लाते हैं नर्सरी से। एक तो देसी पिटूनिया होते हैं, उनको तैयार करना बड़ा आसान होता है बीजों से, लेकिन आज जो है हम सीखेंगे कि किस तरीके से जो है इन्होंने तैयार किया है जिनके घर पर हम आए हुए हैं। तो इन हाइब्रिड पिटूनिया को कैसे तैयार कर रहे हैं और साथ में इस समय बागवानी में और क्या काम किया है, चलिए जानते हैं जिनके घर में हम आए हैं उन्हीं से। नमस्कार मैम, फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपका Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल में।
आपका भी स्वागत है हमारे घर में फिर से।
बहुत अच्छा लगा इस समय आपके घर में जब मैंने देखा, आपने मुझे फोटो सेंड किया था, ये जो पिटूनिया है खासतौर से, और जब मुझे ये पता चला कि ये जो है बीज से आपने ग्रो किए हैं तो ये देख करके तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई। तो इन पिटूनिया के बारे में तो हम आपसे जानेंगे जानेंगे, लेकिन बहुत सारे लोग हमसे इस बीच में नए जुड़े हैं जो आपको नहीं जानते हैं। पहले भी हालांकि दो वीडियो आपके साथ मैं कर चुका हूं, तो उनके लिए एक बार आपका परिचय फिर से दे दीजिए, आपका नाम और कहाँ रहती हैं।
हाँ जी। मैं पार्वती मंडल, दिनेशपुर, वार्ड नंबर सात, और मैंने एम कॉम बी एड किया है और बी एड के साथ साथ फिर मैंने ये अ, क्या कहते हैं बागवानी का काम भी शुरू किया है दोबारा से।
ठीक, तो बीएड वगैरह सब कुछ हो चुका है और फिलहाल जो है कहीं जॉब भी कर रही हैं क्या?
यस। नहीं, मैं घर में ट्यूशन्स लेती हूँ बच्चों की।
अभी ट्यूशन वगैरह ले रही हैं और बाकी ये जो है बागवानी में ही लगे हुई हैं।
हाँ।
तो मोस्टली तो आपके बागवानी मैंने देखा है कि आप कटिंग से ही मोस्टली तैयार करते हैं, बीजों से तैयार करते हैं। इसी तरीके का पहले भी मैंने आप जो है दिखाया है वीडियो में। और इस बार जो मैं देख रहा हूँ पिटूनिया बहुत सुंदर खिले हुए हैं, और ऐसे तो खिले हुए हैं इस समय अधिकतर जगह पर, लेकिन खास बात ये है कि ये कोई भी पिटूनिया आपने खरीदे नहीं है,
नहीं, मैंने इस बार खरीदा नहीं है, इस बार मैंने बीज से सारे तैयार किए हैं।
सब बीज से तैयार किए हैं ना।
हाँ जी।
तो ये जैसे बीज आपने रखा था पिछले साल के बीज, तो वो क्या प्रोसेस होता है? यही कलर के थे क्या पिछले साल जिनसे आपने ये तैयार किया है?
हाँ, इसी कलर के ही बीज थे और इसी कलर के फूल थे, उसी में से हमने बीज कलेक्शन करके फिर इस साल मैंने ग्रो किया है।
मतलब ऐसा भी नहीं हुआ कि फूल छोटे हो गए या कलर चेंज हुआ, ऐसा कुछ देखा क्या आपने इसमें फर्क?
नहीं, कलर चेंज नहीं हुआ, कलर वही सेम ही है। और पिछले साल मेरे पास बैंगनी ज़्यादा थे, इस बार अ, बहुत सारे कलर भी आ गए, मैंने कहीं से भी लेके आई थी।
अच्छा अच्छा,
बीज कलेक्शन मैंने बहुत जगह से भी किया है और कुछ मेरे घर के भी है, जिससे ये अलग-अलग कलर के फूल हो गए।
तो ये अब जो है जैसे ये लग रहा है अलग अलग कलर के फूल हैं, तो इसमें बीज कलेक्शन आप कब होगा इसमें से?
इसमें इसी में से स्टार्ट हो गया है। जैसे इसमें मैंने ये किया है फूल इसके जैसे जो सूख रहे हैं उसके नीचे से बीज स्टार्ट हो जा रहे हैं, तो मैं उसी को हाँ।
अच्छा, जो भी सूख रहा है तो नीचे से स्टार्ट हो जा रहा है।
हाँ, सब में से नहीं होते हैं, जो बड़े फूल होंगे उसी में से कलेक्शन हो जाते हैं। हर किसी हाँ।
अच्छा, सूखते ही ये जैसे सूख गए, अब धीरे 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 मतलब सूखने के बाद भी हमें रखना होगा। जैसे ये ऊपर का पोर्शन तो झड़ जाएगा और ये पोर्शन जो है हमारा रह जाता है, तो इसी में से फिर धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं बीज।
हाँ। हाँ। हाँ, उसी में से बीज कलेक्शन होगा। हम्म।
तो ये बीज को कितने टाइम तक आप रहने देते हैं इसमें?
जब तक ये सूखेंगे नहीं पूरे तरीके से और जब इसका मुंह फट जाता है उसके बाद ही हम उसको तोड़ के रख देते हैं।
ठीक, तब तोड़ के रखते हैं।
हाँ।
और रखने का जो तरीका है वो क्या होता है कि डिब्बा बंद करके रखना पड़ता है या अखबार में रैप करके रखते हैं?
इसको मैं धूप में दिखाती हूँ एक हफ्ता बढ़िया तरीके से, उसके बाद उस किसी डिब्बे में रैप करके, कागज में रैप करके फिर उसमें रख देती हूँ, जिससे कोई हवा ना जाए, सील बंद करके रख देती हूँ।
हम्म, ठीक। अच्छा, इसमें जो ये फूल हैं तो आप तो आप जो है इस, इसको कभी भी रख सकते हैं, मतलब खाली सूखने का आपको वेट करना है ना?
हाँ, इसमें सूखने का वेट करना पड़ता है। जैसे यहाँ पे फूल खिला था तो ये जैसे फूल सूख गए तो मैंने इसमें से ये निकाल दिया फूल और इसके मोटे-मोटे बीज आ गए। अब ये बीज जैसे ही सब मतलब सूख जाएंगे एकदम, इसका मुंह फटना हो जाएगा ना, तो उस टाइम मैं तोड़ के इसको रखूंगी किसी बर्तन में रख के, फिर सुखाऊंगी एक हफ्ते दो धूप दिखा के, फिर उसको सील, हाँ, धूप में सुखा के फिर उसको सील बंद करके रख देती हूँ।
अच्छा, ये मोटे मोटे बीज आ रहे हैं। हम्म हम्म। अच्छा, धूप में सुखाना होगा इसको। और इसको जो बाद में आपका लगाना है तो वो किस महीने में आप लगाएंगे इसको फिर दोबारा से?
हम्म। मैं इसको जनवरी में मैं इसका उस, वो सीड और वो करती हूँ, ग्रो करती हूँ।
अच्छा, जनवरी में, क्योंकि मोस्टली जगह तो इसके फूल देखा जाता है कि अक्टूबर में नर्सरी वगैरह में आ जाते हैं, तो उस समय आप नहीं लगाते?
हाँ, जनवरी में। हाँ। नहीं, मैं उस समय नहीं लगाती हूँ। मैं इसको जनवरी में मैंने इस सीड को लगाया था और उसके बाद छोटे-छोटे पौधे बने, फिर उसको मैंने दोबारा से रिपोर्ट करके इसमें गमले में मैंने लगाया। फिर धीरे-धीरे जैसे ही धूप निकलना स्टार्ट हुआ तो उसके बाद ही ग्रो हो गया है।
तो ये जनवरी में जब आपने ये सीडलिंग किया था इसका, तो ये सीडलिंग के कितने दिनों बाद पौधे निकल आए थे?
इसके एक हफ्ते बाद दो पौधे, दो पत्ते करके इसके पौधे निकलना स्टार्ट हो गया था। एक हफ्ता, हाँ, एक हफ्ता लगता है उसमें।
एक हफ्ते बाद ही। और कितने दिन में आपने फिर इसको रिपोर्ट कर दिया था?
इसको मैंने वही 20-25 दिन में ही मैंने इसको पॉट में लगाना स्टार्ट कर दिया था। जैसे इसके दो पत्ते बड़े हो जाते फिर इसको मैं छोटे टीस्पून से निकाल के गमले में लगाती हूँ।
हम्म हम्म। अच्छा, टी उससे निकाला टी स्पून से और उसी से गमले में आपने लगा दिया, मतलब जल्दी फूल भी आ गए फिर, क्योंकि जनवरी और उसके बाद बस ये एक महीना बीता है बीच में फरवरी और मार्च इस समय चल ही रहा है, तो मार्च के शुरुआत से इसमें फूल आ गए थे
हाँ। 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 हाँ, मार्च के शुरुआत में इसके फूल आ गए।
और अभी भी ये एक महीना तो रहेंगे ही रहेंगे,
हाँ, 1 या 2 महीना रह सकता है।
रह सकता है।
हाँ, अभी ये न हाँ।
अगर मतलब शेड हो थोड़ा सा तो ऐसे में रह जाएंगे, ये लॉन्ग टाइम तक चलेंगे।
हाँ।
क्योंकि पिटूनिया मेरे घर में भी जो है जून तक चला जाता है थोड़ा सा शेड में रखने पर। तो अगर इसको थोड़ा सा ऐसी जगह रखा जाए जहाँ की सुबह की धूप आती हो उसके बाद छाया हो जाती हो, तो ये भी अभी लॉन्ग टाइम तक फिर चलते रहेंगे।
हाँ। हाँ, इसमें मतलब ये है कि ये कह ना सकते कि ये अभी मर जाएँगे, क्या पता ये 2 महीने भी चल जाए या 3 महीने, क्योंकि अभी तो ये पौध नया तैयार हुआ है।
हम्म हम्म
और इसमें अगर मैं खाद मतलब जैसे गोबर की खाद डालती हूँ, फिर क्या कहते हैं इसमें क्या कहते हैं अ, जो वेस्ट मटेरियल जो निकलता है किचन से उसको भी मैं डाल देती हूँ, जिससे क्या ये बहुत दिनों तक चल जाता है।
हम्म। तो ये लिक्विड फर्टिलाइजर भी आप बनाते हैं इसका, किचन वेस्ट का?
लिक्विड लिक्विड तो बनाती हूँ, वो जैसे केले के छिलके वगैरह डाल के उसको मैं डालती हूँ, और वो जो खली होती है उसको भी मैं डालती हूँ।
हम्म हम्म।
लेकिन ये कि ये चलने की मतलब धूप से बचा के रखूँ तो चल जाएगा, अगर धूप में रहे तो ये मर जाए।
तेज धूप में थोड़ी दिक्कत इसको जो है जल्दी हो जाती है।
हाँ। हाँ।
बाकी इसमें जो मिट्टी बना हुआ है इसमें क्या क्या मिलाया है आपने?
इसमें मैंने गोबर की खाद डाला था, गोबर की खाद और नॉर्मल मिट्टी और खली डाली थी, हल, हल्का फुल्का मैंने उस टाइम ज्यादा नहीं डाला क्योंकि खली बहुत तेज होती है।
खाली मतलब सीधा सीधा मिट्टी में मिला दिया?
हाँ, अ, हल्का डाला था मैंने, ज्यादा नहीं मिलाया, क्योंकि मतलब थोड़ा सा मिलाया जिससे क्या है इसको ज्यादा न्यूट्रिशन ना मतलब हल्का मिले, क्योंकि वो बहुत तेज होता है, जिसके कारण ये मर भी जाए पौधे ना, इसीलिए।
अच्छा अच्छा, थोड़ा सा। ठीक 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 ठीक। तो इसका मतलब ये जितने भी पिटूनिया हम देख रहे हैं सब आपने कोई भी नहीं खरीदा, सारे के सारे अब ऐसे ही तैयार होते हैं।
हम्म।
ये फर्स्ट टाइम का है आपका बीज से ग्रो ये सब?
हाँ, ये फर्स्ट है। पिछले साल भी मैंने तैयार किए थे, इस साल ये कलर मेरे कलेक्शन ज्यादा हो गया इसलिए।
इस समय कलर ज्यादा हो गया इस बार।
हाँ, पिछले साल मैंने ये बैगनी के मैंने ज्यादा फूल बनाए थे, ये पौधे ये बैगनी वाले।
ठीक। अच्छा अच्छा, ये तो कलर भी बहुत ब्राइट लगता है।
हम्म।
और बाकी जितने भी पौधे मैं देख रहा हूँ आपने सब क्या कटाई छटाई कर दी है?
हाँ, कटाई।
जितने भी गुड़हल है या दूसरे जो भी परमानेंट फ्लावर है, तो सब कटाई छटाई का दौर चल रहा है इस समय।
हाँ हाँ। हाँ, कटाई कर दी है और इसमें मैंने बीच बीच में डॉग फ्लावर वगैरह लगा दिए और ये ये भी लगाया मैंने दूसरा।
अच्छा अच्छा, ये डॉग फ्लावर ये सब भी क्या बीजों का ही है?
हाँ, ये बीज का ही है, बीज कलेक्शन किया था ना, तो उसी से मैंने पौधे तैयार किए हैं।
ठीक। और ये तो कोरियोप्सिस का है, अभी फूल आना बस स्टार्ट हो ही रहा है।
हाँ, इसका फूल आना स्टार्ट हो रहा है।
ठीक। और इसके बाद में अगर इधर दिखाऊं तो इस साइड में तो सब आपके ये कटाई छटाई अभी अभी हुए हैं।
हाँ।
ये क्या कोई नींबू है?
हाँ, ये नींबू का ही है, जो छोटे छोटे जो और हाँ, चाइनीज में, हाँ।
अच्छा, वो चाइनीज ऑरेंज जो होते हैं पूरा भरा हुआ होता है, तो वही है आपके।
हाँ,
ये ये भी फूलों का ही होगा, डॉग फ्लावर ही है।
डॉग फ्लावर है, डॉग फ्लावर लगा है।
ये स्पाइडर है यहाँ पर। और बाकी जितने भी आप यहाँ पर देख रहे हैं ये सिंगोनियम के पौधे थे ना, इसमें सिंगोनियम सब कटिंग जैसे कर दिया, पत्ते ठंड में खराब हो गए थे, तो इस समय जो है सभी लोग इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं।
सिंगोनियम है, सबके कटिंग कर दिए।
तो कटिंग करने के साथ साथ इसको रिपोर्ट भी किया है क्या आपने?
नहीं, रिपोर्ट नहीं किया है।
केवल ऊपर की कटिंग कर दी,
हाँ, ऊपर की कटिंग करने से इस, मतलब इसके ग्रो हो जाती है ना।
अब ग्रो हो जाएंगे। तो इसको रिपोर्ट किस समय करते हैं आप?
रिपोर्ट वही है, जून में ही करेंगे, जैसे बरसात का महीना होगा उस समय करेंगे।
हम्म, अच्छा, उस समय, इस समय रिपोर्टिंग नहीं।
इस समय हाँ नहीं, उसमें इस समय करने से खराब हो जाते हैं ना, तो उसमें बरसात का महीना होता है तो जल्दी ग्रो कर लेते हैं ना।
अच्छा अच्छा, तो इसमें भी सरसों की खली का जो लिक्विड फर्टिलाइजर है वो इस समय देना हो रहा है इन पौधों में?
इसमें नहीं देती हूँ क्योंकि ये ऐसे ही नॉर्मल मिट्टी में बढ़िया ग्रो कर लेती है।
ऐसे ही हो जा रहे हैं, केवल पानी ही डाल रहे हैं इसमें।
हाँ। हाँ, पानी डाल दें।
ठीक। और इसके अलावा मैं अगर इस साइड को दिखाऊं तो स्नेक प्लांट तो इसमें बहुत ज़्यादा भर गए हैं। ये तो एक ही कटिंग से हो गया होगा ना,
हाँ, एक कटिंग लगाया था उसी में ही सारा हो गया।
उसी में भर जाते हैं ये।
ये गुलदावरी है, गुलदावरी का हमने कटिंग कर दिया है।
ये जो पुराने जब फूल हो गए थे तो नीचे से आपने वो पुराने पौधे को काट दिया, तो ये सब जड़ों से निकले हुए हैं ना, तो यही रह जाएंगे आपके पौधे।
हाँ। हाँ, ये जड़ों से सारे निकले हुए हैं। यही यही रखेंगे और इसी से हम पौध तैयार करेंगे नया।
अच्छा, इसकी कटिंग लेकर के, तो इसकी कटिंग आप कब करेंगे दोबारा?
हाँ। इसकी कटिंग वही अ, सितंबर के महीने में करेंगे।
अच्छा, सितंबर में आप इसको कर देंगे।
सितंबर के महीने में कर।
सितंबर से पहले भी बहुत लोग कर देते हैं।
हाँ, सितंबर से पहले भी कर देते हैं।
कभी भी बारिश का जो सीज़न है स्टार्ट होते ही किया जा सकता है कटिंग।
हम्म।
और उसके बाद जैसे ही ये ग्रोथ लेना शुरू कर दे फिर पिंचिंग कर करके ये जो है काफ़ी ज़्यादा बुशी बन जाता है पौधा।
हाँ, उससे उससे करने से तो हो ही जाता है।
और इनका जो मंदिर का एरिया है, पहले भी आपने देखा यहाँ फूलों से भरा हुआ रहता है। तो फिलहाल तो जो है कटाई छटाई यहाँ पर कर दी, क्योंकि जैसे ही सर्दी का सीज़न गया तो उसके बाद पत्ते वत्ते काफ़ी ख़राब होने लगे थे सर्दियों में,
हाँ, उस पे पापा ने स्प्रे कर दिया है दवाई का, वो इसमें वो लगा था, कीड़ा लगा था, फिर कटिंग करके फिर उसमें स्प्रे कर दिया है।
स्प्रे कर दिया है।
हाँ।
और ये जो है टिकोमा का ही है ना,
हाँ, टिकोमा का है, इसके नए पत्ते आ गए हैं।
अब नए पत्ते आना ऊपर जो है शुरू हो रहे हैं। ये पूरा फूलों से भरा हुआ रहता है, मंदिर पूरा भर जाता है ना हर तरफ से।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
ठीक, तो यहाँ पर इनका पूजा घर है और यहाँ पर अलमंडा।
ये अलमंडा है। हाँ, और वो चमेली।
ठीक ठीक, ये नए पत्ते आने लगे हैं, ये भी पूरा जो है घेर लिया है छत को इसने।
हाँ, घेर तो लिया है, अभी कटिंग करके इसकी टहनी अलग से कर दिया है, जिससे कि मतलब और नए पत्ते आ जाए।
ठीक, अगर मैं पूरा दिखाऊं नीचे तक तो यहाँ देखिए, यहाँ पर जो है मिट्टी में ही है इसकी जड़,
हाँ, मिट्टी में लगा के रखा है, इसीलिए ज्यादा ग्रो होती है।
नीचे से साफ सुथरा रखा है और ऊपर धीरे धीरे जो है बेल बढ़ ले, तो यहाँ पूरा फूलों से भर जाता है। पिछले वीडियो में देखा होगा आपने। और इसके अलावा जो है इधर मैं अगर दिखाऊं तो यहाँ तो सब कटिंग से ग्रो किया है आपने, मनी प्लांट है।
हाँ, मनी प्लांट है, ये सारे कटिंग से ही ग्रो हुआ है। और ये इसमें ये भी है, ये नया एक वो लगाया था। हाँ, एरिक, हाँ, पाम ही है।
अच्छा, इस तरह के जो ठीक ठीक। तो बहुत सारी वैरायटी है और ये जो है बोगनविलिया, तो एक ही पौधा लगाया अभी बोगनविलिया का,
हाँ, एक ही पौधा लगाया, ये कटिंग से ही ग्रो किया था।
कटिंग से ही किया था।
हाँ, कटिंग से ही ग्रो किया था। तो ये
तो इतना बड़ा होने में कितना टाइम लग गया होगा?
ये लग गया है, 4 साल लग गया है इसको।
चार साल लग गया है।
हाँ।
कटिंग हर साल करते रहते हैं और फूल तो इसमें भरा हुआ है, इसमें
ये जाड़ों में ही आया है, मतलब अभी तक खिले हुए हैं इसमें।
अभी तक खिले हुए हैं।
हाँ।
और बाकी यहाँ जितने भी मैं पौधे दिखाऊं सब में कटाई छटाई कर दिया है मोस्टली।
अब इसके नए पत्ते आने स्टार्ट हो गए कटिंग करने से। जाड़ों में खराब हो गया था इसीलिए कटिंग कर दिया आज। अब नए नए आ रहे।
ठीक ठीक। ये लेडीज फिंगर पाम वही होगी ना वैरायटी?
ये हाँ, लेडी हाँ।
तो इसमें पत्ते ऐसे ही बने हुए हैं लगातार ना, इसमें
बने हाँ, इसमें पत्ते तो ऐसे ग्रीन ही होते हैं और ऐसे ही बने रहते हैं।
ग्रीन ही हमेशा रहते हैं।
इसमें कोई वो नहीं है कि पत्ते झड़ने का सिस्टम ही नहीं।
यहाँ पर एक बॉटल में जो है पिटूनिया को कर दिया, ये भी वही हाइब्रिड ही है ना, हाइब्रिड पिटूनिया है।
हाँ, हाइब्रिड पिटूनिया ही है।
और मैं अगर यहाँ पर ऊपर दिखाऊं तो पूरा जो है सेम से भरा हुआ है इस जगह पर। तो ये तो फल आना शुरू हो गए हैं और फूल भी भरे हुए हैं।
हाँ, ये मतलब ये जाड़ों में एक बार हो चुका है, अब ये इस महीने में ये दोबारा से हो रहा है।
अच्छा अच्छा, इसमें से क्या अभी तक खाना हुआ है इस बार?
हाँ, इस, इस बार अभी खाया नहीं, मतलब ये जनवरी और दिसंबर में हमने खाना इस इसमें खाया है।
अच्छा अच्छा, मतलब काफी पहले से होते जा रहे हैं।
हाँ, इस हाँ, दो टाइम इसमें होता है।
ठीक, और उसके बाद दोबारा ग्रोथ इसने ले ली। तो यहाँ से ये जो है ये भी अंदर अंदर ही लगा हुआ है ना, ये बाउंड्री वॉल में ही, यहीं पर ये इसकी जड़ है, तो यहीं से ये पूरा जो है इसने घेर लिया है बाउंड्री वॉल को।
हाँ। हाँ।
तो इस तरह से कॉर्नर से ही बहुत ज्यादा सेम भी मिल रहे हैं और इधर उधर गुड़हल भी है आपके।
गुड़हल है।
गुड़हल बस अभी सीजन इसका शुरू होने वाला है, कुछ एक कुछ एक आना शुरू हो गए हैं। और यहाँ मैं देख रहा हूँ कुछ पेटूनिया लग रहे हैं, ये मुझे देसी वाले,
देसी पिटूनिया है, देसी पिटूनिया लगाया है यहाँ पे।
तो ये भी आपके बीज से ही तैयार है।
सारे बीज से तैयार हुए हैं।
ठीक ठीक।
यहाँ जितने भी आप फूल के पौधे देख रहे हो सारे मेरे बीज से तैयार हुए हैं और साइड में बाउंड्री के साइड से हमने वो लगाया है।
ये कोरियोप्सिस में सब फूल जो है आने लगे, कलियां बन रही है, आ जाएंगे अब दो चार दिन में ही जो है इसमें फूलों से भर जाएगा।
ये आलमंड। हम्म। हम्म।
ये भी पूरा पीले पीले फूलों से भर जाता है ना।
हाँ, ये पूरा पीले फलों से।
ये तो सर्दियों में होते हैं मोस्टली।
सर्दियों में भी होते हैं और गर्मियों में देखा नहीं मैंने, अभी तो मैंने हाल ही में लगाया है।
अभी तो ये मार्च का महीना जैसे चल रहा है तो अभी भी इसमें फूल है, बहुत जगह मैंने देखा है, लेकिन सर्दियों में इसमें पूरे भरे हुए थे फूल।
हम्म। हम्म।
बहुत ही अच्छा, इधर भी वही फूल लगे हुए हैं आपके, तो ये सब भी कटिंग से ही है ना?
सारे कटिंग से ही लगाए हैं।
सब कटिंग से ही है। तो मैम आप Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल में आए और ख़ास तौर से हमें जो जानकारी दी इस पिटूनिया के बारे में कि किस तरीके से आप हाइब्रिड पिटूनिया को भी घर में तैयार कर सकते हैं जैसा कि आपने लगाया, तो और अपने पूरे गार्डन का भी विजिट कराया, कौन से पौधे किस हालत में हैं, तो इन सबको दिखाने के लिए, इस बारे में बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म। सर आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे घर में आने के लिए।